Hi friends, welcome to Rahul Sharma vlog. मैं हूं आपका बिजनेस दोस्त Rahul Sharma. और दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए कोई फ्रेंचाइजी अपॉर्चुनिटी नहीं लेकर आया हूं। आज दोस्तों मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी बिजनेस अपॉर्चुनिटी लेकर आया हूं जो आप खुद से स्टार्ट कर सकते हैं, वो भी बहुत ही ज्यादा कम इन्वेस्टमेंट में और अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, मेरे सब्सक्राइबर्स के बहुत ज्यादा कमेंट्स आ रहे थे कि भैया मैं अपना खुद का खाने का कैसे बिजनेस शुरू कर सकता हूं। तो दोस्तों अगर आप अपना कोई भी फूड का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को शुरुआत से लेकर एंड तक देख लीजिए। आशा करता हूं जितनी मैंने रिसर्च किया उसमें आपकी थोड़ी बहुत तो हेल्प हो पाएगी। दोस्तों मैं इस वीडियो में सारी बातें कवर करने वाला हूं कि आप एक खाने का बिजनेस कैसे शुरू कर सकते हैं, क्या बिजनेस मॉडल होता है, इसको किस किस तरीके से आप शुरू कर सकते हैं और क्या क्या मशीन की रिक्वायरमेंट आपको पड़ती है, सारी चीजें मैं इस वीडियो में कवर करने वाला हूं। तो प्लीज दोस्तों वीडियो को शुरुआत से लेकर एंड तक देखना, आपके काफी सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। और दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर कर ऑल पे सेट कर दीजिए ताकि आपको इसी तरीके के बेस्ट बिजनेस अपॉर्चुनिटीज की वीडियो देखने का मौका सबसे पहले मिले। दोस्तों सबसे पहले बात करता हूं बिजनेस के बारे में। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं कि खाने का बिजनेस आप कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों खाने का बिजनेस स्टार्ट करना बहुत ही ज्यादा आसान है, लेकिन दोस्तों इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है आपके फूड का टेस्ट। अगर वो सही नहीं होगा तो आपका बिजनेस नहीं चलेगा दोस्तों। इसीलिए मैं अब बात करूंगा कि आप इस बिजनेस को कैसे कर सकते हैं। दोस्तों दो तरीके से आप इसको कर सकते हैं। और आपको मैं बता दूं दोस्तों, अगर आप खाने का बिजनेस कर रहे हैं तो हर फूड बिजनेस में सिनेरियो और मेकिंग सब कुछ सेम होती है। दोस्तों क्या होता है कि जो भी खाने का प्रोडक्ट होता है, जो भी आपका मेन्यू आइटम है, चाहे आप वो शेफ रखें चाहे आप खुद करें, आपको सब कुछ खुद से कंप्लीट तैयार कर लेना होगा। और जब आपकी शॉप चालू हो जाएगी उसके बाद सिर्फ और सिर्फ आपको सर्विंग करनी होगी। उस टाइम पे आप कोई चीज नहीं बना सकते। जैसे अभी कस्टमर आके आप, आके आपके शॉप पर बैठा, उसने शाही पनीर का ऑर्डर दिया तो आप उस टाइम शाही पनीर नहीं बना सकते। तो आपको अपने मेन्यू आइटम को डिसाइड कर लेना होगा और वो मेन्यू आइटम आपका ऑलरेडी सारा प्रिपेयर होना चाहिए बिफोर स्टार्टिंग और बिफोर ओपनिंग your restaurant या फूड कार्ट या फूड स्टॉल या जो भी आप जिस तरीके से भी खोलना चाहते हैं। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं बिजनेस मॉडल की, तो इस बिजनेस को दोस्तों आप एक फूड कार्ट में खोल सकते हैं, फूड ट्रक में खोल सकते हैं, आप छोटा रेस्टोरेंट या ढाबा भी खोल सकते हैं। डिपेंड करता है कि आप कितना इन्वेस्टमेंट लगाकर इस बिजनेस को करने वाले हैं। अगर दोस्तों आप फूड कार्ट में करते हैं तो थोड़ा सा आपका इन्वेस्टमेंट कम लगेगा, फूड ट्रक में करते हैं तो थोड़ा सा ज्यादा लगेगा, अगर आप छोटा ढाबा खोलते हैं तो उससे ज्यादा लगेगा, रेस्टोरेंट खोलते हैं तो उससे ज्यादा लगेगा। आज बेसिकली दोस्तों लॉकडाउन के बाद मैं लो इन्वेस्टमेंट बिजनेस आइडियाज पे बात कर रहा हूं, तो बेसिक फोकस आज मेरा इस वीडियो में रहेगा फूड कार्ट और फूड ट्रक पे आप इस बिजनेस को कैसे खोल सकते हैं और क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं। रेस्टोरेंट के लिए मैं दोस्तों अलग से सेपरेट वीडियो बना दूंगा कि एक रेस्टोरेंट या एक छोटा सा ढाबा खोलने के लिए कंप्लीट डिटेल में क्या-क्या चीजों की रिक्वायरमेंट होती है वो सारी मैं उसमें कवर कर लूंगा। कुछ मेरे दोस्त ऐसे होंगे जो सब कुछ अच्छे से बना लेना चाहते हैं और बनाने के बाद वो चाहते हैं कि रोड पे जाके अगर वो फूड कार्ट लगाएं या फूड ट्रक लगाएं तो वहां पर उनको ज्यादा मेहनत ना करनी पड़े। कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा शर्म भी आती होगी क्योंकि अगर वो स्टार्टअप कर रहे हैं तो वो सोचते होंगे कि यार मैं कैसे करूं कैसे ना करूं। तो इन सब को प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं दोस्तों आप एक ही चीज़ से, आप फूड वार्मर यूज़ कर सकते हैं।
फूड वार्मर क्या होता है मैं अभी दिखाता हूँ। फूड वार्मर में दोस्तों क्या होता है कि आपने सारा प्रोडक्ट घर पे बना लिया। दोस्तों मेरे ऐसे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स होंगे जिनकी मॉम, जिनकी वाइफ, जिनकी सिस्टर बहुत अच्छा खाना बनाती होगी। तो यहाँ पर आप दोस्तों किसी भी शेफ को हायर मत करो, आप उनसे खाना बनवा सकते हो। खाना पूरा बनने के बाद आपने अपने कार्ट में इंस्टॉल करा और उस कार्ट में दोस्तों आपको एक एक फूड वार्मर लगा देना है। आप इस तरीके का फोटो देख सकते हैं। ये बहुत ही सिंपल सा फूड वार्मर होता है, इसमें कुछ नहीं करना है, ये आपको अलग अलग वैरायटी का मिल जाएगा। अगर आपको कार्ट में इंस्टॉल करवाना है तो उस तरीके का भी मिल जाएगा जिसमें चार सेक्शन होंगे, छह सेक्शन होंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस तरीके का कुछ फूड वार्मर होता है ये। इसके अंदर जो देख सकते हैं दोस्तों इसमें पानी भरना होता है और वो पानी आराम से गर्म हो जाता है इलेक्ट्रिसिटी से। और साथ ही में दोस्तों आप अगर आपके पास बिजली का कोई नहीं है साधन तो आप गैस से भी यूज कर सकते हैं। ये नीचे इसके बर्नर दिया हुआ है, यहाँ पर बस आपको एक पाइप लगानी है गैस की और गैस सिलेंडर अटैच करके आप इसको गैस से भी इस पानी को गर्म कर सकते हैं। दोस्तों ये मैं बड़ा वार्मर दिखा रहा हूँ, आपको छोटा भी मिल जाएगा। बस अगर पानी गर्म हो जाए और आपको पानी चेंज करना है तो आप सीधा इस नल से पानी को निकाल सकते हैं। जो दोस्तों ये जो जितने भी लेग्स इसके दिख रहे हैं ये सारे डीअटैचेबल होते हैं, आप निकाल सकते हैं। अगर आपके पास इसको स्टैंड करने की जगह नहीं है, आपको फूड ट्रक में अटैच करना है इसको, तो आप इन लेग्स को निकाल सकते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं, ये देखिए इस तरीके से इसके सारे लेग्स निकल जाते हैं और आप इसको एज अ काउंटर भी यूज कर सकते हैं। और ये आपको दोबारा दिखा देता हूँ, ये भी ऐसे निकल जाता है बर्नर, आप इसको आराम से यूज कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप इसके टेम्परेचर को भी सेट कर सकते हैं कि आपको अगर आपका किस तरीके का फूड आइटम आपको कम टेम्परेचर चाहिए, यानी कि कम कम गर्म करना है या ज़्यादा गर्म करना है, तो आप उसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये सिंपल सा फूड वार्मर है और ये दोस्तों बहुत बहुत तरीके के आते हैं, काफ़ी छोटे भी आते हैं, काफ़ी अलग भी आते हैं। ये दोस्तों फूड वार्मर जो मैंने आपको दिखाया है, ये अगर ऑलरेडी आपका कोई रेस्टोरेंट या कैफे है जिसमें आप बुफे सिस्टम चलाते हैं या चलाना चाहते हैं तो वहां के लिए ये सुटेबल है। ये वाला इस तरीके के दोस्तों जो ये स्क्वायर में आते हैं, ये आप आराम से अपने फूड कार्ट में इंस्टॉल करवा सकते हैं और अपने बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों ये तो हो गया कि आपने घर पे खाना बना लिया और रोड पे जाके आराम से सर्व कर लिया, वहां पे आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। आपने बस अपने यूटेंसिल्स ले लिए, चाहे आप स्टील के बर्तन यूज कर सकते हैं या फिर आप डिस्पोजेबल यूज कर सकते हैं। आपने सिर्फ और सिर्फ वहां पर खड़े रहना, आपका खाना गर्म होता रहेगा। छोटा सिलेंडर आप ले सकते हैं और उससे आपका पानी गर्म होता रहेगा और आपका जो फूड है वो भी गर्म रहेगा और आपको सिर्फ और सिर्फ सर्व करना होगा। दोस्तों क्या होता है, जैसे अगर मैं बात करूं बड़े रेस्टोरेंट की, तो वहां पर क्या होता है, मसाला अलग से बना लिया जाता है और हर चीज को कुक करके रख लिया जाता है। और उस टाइम पे क्या होता है, बस एक तड़का दिया जाता है, एक एक मतलब फाइनल टचअप दिया जाता है खाने को और वो खाना सर्व किया जाता है। और दूसरे अगर मैं बात करूं इस बिजनेस मॉडल की, तो यहां पर दोस्तों आपको एक भट्टी चाहिए होगी जिसे बर्नर कहते हैं। स्टील का बर्नर ले सकते हैं, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इस तरीके के कुछ बर्नर्स आते हैं, इन पे आप काम कर सकते हैं। आप एक ये वीडियो देख सकते हैं दोस्तों, देखिए यहां पर कुक खाना बन चुका है और खाने को सिर्फ और सिर्फ एक फाइनल टचअप दिया जा रहा है। यहाँ देसी घी डाल दिया, दाल डाल दी, ये बनी बनाई दाल है, कुछ नहीं करना है। हर जगह ऐसा ही होता है, हर रेस्टोरेंट में ऐसा ही होता है। उस टाइम पे जब कस्टमर ने आके ऑर्डर दिया कि भैया मेरे को दाल मखनी चाहिए, तब तो दाल बन नहीं सकती है। तो यहाँ पर दाल को सिर्फ और सिर्फ गर्म किया, घी डाल के या बटर डाल के आप कर सकते हैं और प्लेट में लगा दिया। इसके बाद दोस्तों जो दूसरा फूड आइटम होगा उसको भी इसी तरीके से गर्म करना है। बस ये डाल दिया पनीर इसमें, वो इस ये दोस्तों पहले से इसलिए नहीं मिक्स करके रखते हैं ताकि खराब ना हो जाए, इसलिए पनीर अलग रखते हैं और मसाला उसका जो ग्रेवी होती है वो अलग से बना के रख लेते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों मिक्स वेज को गर्म कर दिया, बहुत सिंपल सा मेथड है। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर सब कुछ बना हुआ है और हर रेस्टोरेंट का यही होता है। मैं आपको सिर्फ और सिर्फ ये एक ओवरव्यू दे रहा हूँ कि आपको पता चल जाए कि ऐसा ही होता है। अब यहाँ पे मिक्स वेज को लगा दिया, इस तरीके से दोस्तों प्लेट जो है वो रेडी हो रही है। तो दोस्तों आपने देख लिया ये ऐसा नहीं है कि आप फूड कार्ट में भी ऐसा कर सकते हैं। आप दोस्तों फूड कार्ट में, रेस्टोरेंट में कहीं भी चले जाइए, जो बिजनेस मॉडल है वो सेम है। अगर आप शेफ रखते हैं तो भी वो यही करेगा, सुबह चार बजे उठ के या जितनी उसकी स्पीड होगी उसके हिसाब से। अगर आपका रेस्टोरेंट दस बजे ओपन हो रहा है या आपको अपना फूड कार्ट दस बजे लगाना है तो उसके हिसाब से ही वो सुबह उठ के काम करेगा और सारी चीजें रेडी कर देगा और फिर पूरे दिन सिर्फ सर्विंग होती है फूड बिजनेस में। ये सिंपल सा सिनेरियो आप समझ लीजिए दोस्तों, ऐसा नहीं होता कि ऑर्डर आने पर बन रहा है। अब दोस्तों मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स, मेरे भाई जो है वो मुस्लिम्स हैं, तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि मैं आपको भूल जाऊंगा। आपके लिए दोस्तों मैं एक वार्मर दिखा देता हूँ जो बिरयानी वार्मर है। दोस्तों अगर आपके घर में भी कोई बहुत अच्छी बिरयानी बनाता है तो आप बिरयानी का काम भी खोल सकते हैं, वेज और नॉन वेज बिरयानी का काम खोल सकते हैं। दोस्तों इसमें भी आप वेज और नॉन वेज बिरयानी के लिए एक अलग अलग वार्मर्स ले सकते हैं और आराम से सर्व कर सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस तरीके का कुछ जो है बिरयानी वार्मर होता है। इसमें भी सेम वही कॉन्सेप्ट पे ये मशीन काम करती है। इसके नीचे भी पानी डलता है और ये इलेक्ट्रिसिटी और गैस से आप इसको यूज कर सकते हैं, यानी कि चला सकते हैं, ऑपरेट कर सकते हैं। सिंपल सा आप देख सकते हैं दोस्तों, ये बहुत सुंदर सा दिख रहा है स्टील वाला, ऊपर इसके पतीला लगा हुआ है। और इस इक्विपमेंट में दोस्तों एक ड्रॉबैक है, वो मैं आपको बता देता हूं। अगर आप इसको इसमें चावल डालते हैं तो चावल को आपको थोड़ा चलाते रहना पड़ेगा, सो दैट वो कॉन्टिन्यूअसली जो है ना इक्विवेलेंटली वो गर्म रहे। अगर आप नहीं हिलाएंगे तो वो क्या है, साइडों वाले गर्म रहेंगे, बीच वाले ठंडे होने लगेंगे। तो इसको आपको थोड़ा थोड़ी देर बाद चलाना पड़ेगा, बट इतनी कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, फिर भी ये अच्छा काम करती है इक्विपमेंट। और दोस्तों अगर आप शेफ रखते हो तो शेफ के साथ एक आपको हेल्पर रखना पड़ेगा और शेफ और हेल्पर आएंगे, सुबह अपना काम करेंगे। दोस्तों मैं यहाँ पर एक चीज़ और बता दूं, अगर आप थोड़ा सा काम कर सकते हो, जो मैंने आपको वीडियो दिखाया, अगर आप फाइनल टचअप खाने को दे सकते हो या गर्म करके और उनको हल्का तड़कता फड़कता बना के, यानी कि तड़का मार के अगर आप सर्व कर सकते हो तो दोस्तों आप कुछ मत करो, एक ऐसा शेफ हायर करो जो किसी होटल में ऑलरेडी काम कर रहा हो, उससे बात कर लो। अगर वो वहां पर इवनिंग शिफ्ट करता हो या आफ्टरनून शिफ्ट करता हो। ऐसा एक्चुअली मेरे दोस्त ने किया हुआ है, एक शेफ है जो एक होटल में काम करता है, वो उस होटल में दो बजे से जाता है, तो उस शेफ को उसने क्या करा, हायर कर लिया और वो सुबह उसको बुलाता था अपने घर पे पाँच बजे, और पाँच बजे वो उसके रेस्टोरेंट में काम करके सारी चीज़ें बना के चले जाता था। और उसके बाद उसने सिर्फ और सिर्फ एक, एक हेल्पर बॉय रखा हुआ था जो कि साथ में उसके काम करता था और वो सिर्फ चीज़ों को गर्म करके देता रहता था पूरे दिन। और इससे आराम से कुक की जो सैलरी है वो भी डिवाइड हो जाती है, वो कम लेता है इसमें आपके पैसे, क्योंकि उसको एक पार्ट टाइम जॉब का अपॉर्चुनिटी मिल रही है, वो एक्स्ट्रा इनकम कर रहा है अपनी सैलरी के बाद। तो दोस्तों ये एक बेस्ट पार्ट है और इससे भी आप इस तरीके से भी कर सकते हैं। आपने शेफ हायर कर लिया, सिर्फ तीन घंटे के लिए वो आएगा, काम करेगा, चला जाएगा, बना के आपको सारी चीजें दे जाएगा और उसके बाद सिर्फ और सिर्फ आपको सर्विंग करनी है। लेकिन दोस्तों मेरे काफी सारे फ्रेंड्स होंगे जो ये भी नहीं कर सकते, तो फिर उनको कंप्लीटली शेफ हायर करना पड़ेगा दोस्तों। लेकिन शेफ का जो प्राइस है, जो सैलरी है, वो बहुत ज्यादा हाई है आज के टाइम में। अगर आप एक रेस्टोरेंट खोल रहे हैं तो आप आराम से चला सकते हैं, क्योंकि तब आपके मेन्यू आइटम बहुत ज्यादा होंगे। बट अगर आप एक फूड कार्ट या फूड स्टॉल में खोल रहे हैं, या तो यानी कि फूड कार्ट या फूड स्टॉल या फूड ट्रक में खोल रहे हैं, फिर आपको शेफ हायर करने की जरूरत नहीं है। मैं यही कहूंगा कि आप घर से ही आ, किसी को पकड़ो जो आपका रिलेटिव हो, जानने वाला हो, वो बनाकर दे आपको तो ज्यादा है, अच्छी बात है, क्योंकि फिर आपका दोस्तों मार्जिन कम निकलेगा, मार्जिन नहीं बच पाएगा। क्योंकि आप दोस्तों तीन से चार प्रोडक्ट रखोगे, जैसे कि राजमा चावल, छोले चावल, कड़ी चावल, शाही पनीर या पनीर चावल, या जो भी आप रखना चाहते हो वो सब रखोगे, तो इसमें इतना ज़्यादा नहीं कमा सकते। लेकिन जब रेस्टोरेंट या ढाबा खोलते हैं तो उसमें बहुत सारे मेन्यू आइटम होते हैं, तो उसमें मार्जिन निकल जाता है हमारा। अगर बात करूं दोस्तों रिक्वायरमेंट्स की, दोस्तों आपको चाहिए होगा एक कार्ट, जो कि कार्ट आप कार्ट ले सकते हैं या फूड ट्रक ले सकते हैं, जो जितनी आपकी इन्वेस्टमेंट कैपेबिलिटी आप उसके हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं आपको इस बिजनेस को किसमें स्टार्ट करना है। अगर आप कार्ट लेते हैं दोस्तों तो पैंतीस से चालीस या पैंतालीस हज़ार तक आपको कार्ट मिल जाएगी, एक अच्छी कार्ट, उसमें आप इसको इंस्टॉल करवा सकते हैं फूड वार्मर को। या फिर आप दोस्तों अगर आप भट्टी में करना चाहते हैं या बर्नर में करना चाहते हैं तो वो आपके कार्ट के साथ ही आ जाएगा। इसके अलावा दोस्तों आपको रॉ मटेरियल चाहिए होगा। रॉ मटेरियल में दोस्तों आपको सबसे ज़्यादा ध्यान में रखने वाली चीज़ ये होती है कि हम रॉ मटेरियल में दोस्तों ये मत सोचना कि कहीं पर एक एक रुपया, यहाँ पर एक एक रुपया आपके इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए होलसेलर से ही सामान लो, किसी भी आसपास की दुकान से मत लो, होलसेलर डिसाइड करो और होलसेलर से बल्क में सामान उठाओ। और दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर आप रेस्टोरेंट या कैफे खोल रहे हैं, जब आप शेफ हायर करेंगे, हेल्पर हायर करेंगे, तो शेफ और हेल्पर ही आपको आधे से ज़्यादा चीज़ें बता देंगे, क्योंकि ऑलरेडी वो काफ़ी सारी फील्ड में काम कर चुके हैं, काफ़ी रेस्टोरेंट्स कैफेज में काम कर चुके हैं, तो उनको काफ़ी नॉलेज होती है। लेकिन आपको उनसे बात करनी होगी और उनसे सारी बातें निकलवानी होगी। सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है, चाहे आप कार्ट में करें, फूड ट्रक में करें, आपको डीप फ्रीजर चाहिए ही होगा, क्योंकि जो प्रोडक्ट आपका बचेगा, पनीर वगैरह जो दही वगैरह जो होगा, वो आपको डीप फ्रीजर में रखना पड़ेगा। तो डीप फ्रीजर आपको कम से कम 500 लीटर का डीप फ्रीजर लेना। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके एरिया में स्कूल कॉलेजेस हैं, हॉस्टल्स हैं, तो आप टिफिन सर्विस भी चालू कर दो। दोस्तों आपको देखना है कि आपको अपने बिजनेस को कैसे बढ़ाना है और ऑनलाइन पोर्टल्स पे भी अपनी सर्विस दो। बात अगर दोस्तों मैं बात करूं इसकी कुछ छोटी मोटी प्रॉब्लम्स के बारे में, तो दोस्तों प्रॉब्लम्स हर बिजनेस में होती हैं, लेकिन उस और ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं होती जिसका कोई सॉल्यूशन ना हो। दोस्तों सबसे बड़ी प्रॉब्लम दोस्तों यही होती है कि इसमें फूड की वेस्टेज का आपको ध्यान रखना है, वेस्टेज कम से कम करनी है आपको। इसके अलावा दोस्तों अगर आपने शेफ रखा है तो शेफ नौकरी छोड़ के चले जाते हैं तो बिजनेस में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, क्योंकि अगर आपको काम नहीं आता तो फिर आपको शेफ हायर करने में दिक्कत आएगी। और आप अगर आपका शेफ बिना बताए छोड़ दी उसने नौकरी, तो फिर आपका बिजनेस उस टाइम के लिए बंद रहेगा जब तक आपको नया कुक नहीं मिल जाता। तो आपको इस चीज़ को ध्यान में रखना है कि आपको अपने कुक की एक महीने की सैलरी या बीस दिन की सैलरी रोक लेनी है, ताकि वो जॉब छोड़ने से पहले आपको बताए कि भैया मेरा हिसाब क्लियर कर दो ताकि मैं नौकरी छोड़ दूं और मैं कहीं और ज्वाइन कर लूं। तो उस टाइम फ्रेम में आप नया कुक हायर कर सकें अगर आप शेफ रख रहे हैं तो। अगर आप नहीं रख रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। और मैं तो ये एडवाइस करूंगा कि यार कोशिश करो कि आप ना ही रखो, एक हुनर अपने अंदर भी ले आओ। और कोई भी काम ऐसा नहीं है जो इंसान चाहे और कर ना सके और सीख ना सके। तो, तो कोशिश करो, अगर आप सीख सकते हो तो वेल एंड गुड है, अगर आप नहीं कर सकते और बिजनेस करना ही है तो आप शेफ हायर करो, फिर आपको उस चीज़ों को टैकल करना आना चाहिए कि आपको शेफ को कैसे डील करना है। इसके अलावा दोस्तों आपको एक चीज़ बता दूं, अगर आपका रेस्टोरेंट, कैफे, फूड कार्ट या फूड ट्रक जो भी है, आपको एक दिन का वीक ऑफ जरूर रखना चाहिए। वो इसलिए बता रहा हूं, अगर आप सोचोगे कि ज़्यादा पैसे कमाने हैं तो मैं कोई भी ऑफ नहीं करूंगा, तो इसमें दिक्कत ना ही आपको आएगी, इसमें सबसे ज़्यादा दिक्कत आएगी आपके वर्कर्स को, क्योंकि वो काम कर रहे हैं सैलरी बेसिस पे, उनको कोई मतलब नहीं है कि आप कितनी इनकम कर रहे हैं, कितनी इनकम, कितना रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं। अगर आप उनको ऑफ नहीं देंगे तो वो नौकरी छोड़ेंगे ही छोड़ेंगे और वो भाग जाएंगे छोड़ के आपको। तो एक वीक ऑफ जरूर करवाइए एटलीस्ट। और दोस्तों एक, एक काम जरूर करना, अगर आप कहीं पे बिजनेस कर रहे हैं तो आउट ऑफ सिटी का आप कुक मत हायर करना, हेल्पर मत हायर करना। उसके पीछे रीज़न ये है कि अगर आपके शेफ को छुट्टी चाहिए तो वो लंबी छुट्टी लेगा, क्योंकि उसको आउट ऑफ सिटी जाना है। तो आउट ऑफ सिटी जाएगा तो आपका बिजनेस उसने टाइम फ्रेम के लिए हैम्पर होगा। तो इसलिए कोशिश करिए कि जिस सिटी में आप काम करें उसी सिटी, सेम सिटी का वर्कर हो, क्योंकि दोस्तों फेस्टिवल्स आएंगे, वो फिर आपको डिमांड करेगा मुझे घर जाना है, तो वो घर जाएगा तो तीन से चार दिन खराब कर देगा आपके बिजनेस के।
और अगर वो सेम सिटी का होगा तो उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसलिए दोस्तों आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो हम भूल जाते हैं। शेफ हायर कर लिया, चार महीने बिजनेस चला, उसके बाद चार महीने बाद उसने अपने मुंह खोलना शुरू कर दिया कि भैया मेरे को जाना है, मेरा ये काम है, मेरा वो काम है, तो फिर आपको दिक्कत आएगी। इसलिए सेम सिटी का ही एम्प्लॉय हायर करिए। तो दोस्तों वीडियो के एंड में सौ बात की एक ही बात कहना चाहूंगा, अगर आपको स्टार्ट करना है तो ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं और ना ही इस तरीके के मुझसे क्वेश्चन पूछना कि भैया ये सही टाइम है इस बिजनेस को करने का या नहीं। दोस्तों हर समय सही होता है अपने बिजनेस को करने के लिए। और अभी मैं आपको बता दूं, लॉकडाउन खत्म होने के बाद धीरे धीरे जो मार्केट है वो नॉर्मल कंडीशन में आ रहा है, स्कूल कॉलेजेस भी खुलने वाले हैं, तो आप एटलीस्ट अभी से स्टार्ट करिए प्लानिंग करना और कुछ टाइम बाद एग्जीक्यूट कर दीजिए अपने प्लान को। और फूड बिजनेस कोई इतना वो इतना ही नहीं है कि इसमें बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आपकी लगने वाली है और आपका रेवेन्यू जनरेट नहीं हो पाएगा, आपकी सेल हो जाती है क्योंकि खाना हर किसी की बेसिक नेसेसिटी है, वो चाहिए ही चाहिए। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, इसमें दोस्तों आपने बहुत सारे सोशल मीडियाज पे आजकल देखा होगा कि सरदार जी चिकन वाले, आई ट्वेंटी वाले भैया के पनीर करी या चिकन करी, तो इस तरीके के बहुत सारे वीडियोज आ रहे हैं, स्कूटी वाली दीदी के राजमा चावल। तो भैया जब सब कर रहे हैं तो आप क्यों नहीं कर सकते? और मैं ये नहीं कह रहा कि आपको फूड कार्ट या फूड ट्रक ही लेना है, अगर आपके पास कार है, जीप है, तो अपने रिसोर्सेज को अच्छे तरीके से पॉजिटिवली यूज करिए। बहुत बड़े बड़े मेरे भाई ऐसे हैं जो आईटी सेक्टर्स में थे, बहुत बड़ी बड़ी फूड इंडस्ट्रीज में, होटल्स में काम कर रहे थे और लॉकडाउन के बाद उनकी जॉब चली गई है और काफ़ी सारे लोग स्टार्ट भी कर चुके हैं अपने जो कार हैं, गाड़ियां हैं, उनको यूज कर रहे हैं, यूटिलाइज कर रहे हैं, उनको पॉजिटिवली अपना बिजनेस स्टार्ट कर चुके हैं इन चीज़ों को लेकर। तो आप भी अपने रिसोर्सेज को यूटिलाइज करिए और पॉजिटिवली इस बिजनेस को आराम से शुरू करिए। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। आई होप आपको वीडियो में थोड़ी बहुत हेल्प तो जरूर मिली होगी। अगर आपको दोस्तों वीडियो का एक भी पॉइंट रेलेवेंट या हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।